हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की इस video में मैं एक सीवर हेल्थ कंडीशन के बारे में डिस्कस करने वाला हूं और जो लोग इस समस्या से ग्रसित होते हैं उनको एक्यूट हेडेक यानी कि बेहद सिरदर्द महसूस होता है और ये दर्द इतना तेज होता है कि उनका पूरा दिन खराब हो सकता है। काफी लोगों को इतना तेज सिरदर्द होता है कि इसकी वजह से उनको आंखों में या कानों में भी दर्द महसूस हो सकता है। बात करेंगे माइग्रेन के बारे में और इस video में हम लोग जानेंगे कि आखिर माइग्रेन का क्या कारण होता है, कैसे आप इस समस्या को डायग्नोस कर सकते हैं और सिर्फ दवा के माध्यम से कैसे आप माइग्रेन को पूरी तरीके से ट्रीट कर सकते हैं। दोस्तों, माइग्रेन एक सीवर न्यूरोलॉजिकल कंडीशन होता है और आज के समय में ये पूरी दुनिया में ही बेहद कॉमन होता जा रहा है। इस हेल्थ कंडीशन से इतने ज्यादा लोग सफर कर रहे हैं कि एक सर्वे की माने तो सिर्फ यूएस में ही 39 मिलियन से ज्यादा लोग माइग्रेन की समस्या से ग्रसित हैं। लेकिन इस समस्या के लिए एक चौंकाने वाली बात यह भी है कि जितने भी टेस्ट या फिर स्कैन रिपोर्ट्स आप माइग्रेन के लिए कराएंगे वो सभी बिल्कुल नॉर्मल आते हैं और ऐसे में काफी लंबे समय तक लोग समझ ही नहीं पाते हैं कि आखिर उनको इतना तेज सिरदर्द क्यों हो रहा है। तो आइए अब हम जानते हैं कि आखिर आप माइग्रेन को डायग्नोस कैसे कर सकते हैं। तो माइग्रेन को डायग्नोस करने का सबसे अच्छा तरीका है इसके सिम्टम्स यानी कि लक्षण की पहचान करना। माइग्रेन में यूजुअली पेशेंट के आधे सिर में तेज दर्द महसूस होता है। वो दर्द उनके सिर के दाहिने साइड में या फिर बाएं साइड में महसूस हो सकता है, लेकिन कोई जरूरी नहीं है कि हर पेशेंट को आधी सिर में ही दर्द महसूस हो, क्योंकि काफी सारे ऐसे भी पेशेंट होते हैं जिनको माइग्रेन में पूरे सिर में ही दर्द महसूस होता है। ज्यादातर पेशेंट्स में सन की हीट इफिशियंसी बढ़ने के साथ उनका सिरदर्द भी बढ़ता जाता है, यानी कि सुबह में 9 बजे के बाद जैसे जैसे सूरज की गर्मी तेज होती है उनका सिरदर्द भी तेज होता जाता है और काफी पेशेंट में ये दर्द शाम में अंधेरा होने के बाद थोड़ी राहत मिलती है। माइग्रेन के पेशेंट में यूजुअली दर्द आगे से स्टार्ट होता है और फिर धीरे-धीरे पीछे की तरफ और फिर पूरे सर में ही दर्द महसूस होता है। काफी सारे माइग्रेन पेशेंट को तो दर्द की वजह से ऐसा भी महसूस होता है कि शायद उनको कोई ब्रेन में किल चुभा रहा हो और कुछ पेशेंट्स में ड्रम बीट्स यानी कि ड्रम के पीटने जैसा भी महसूस होता है और ये दर्द इतना तेज होता है कि काफी पेशेंट को माइग्रेन की वजह से उस साइड की उनकी आंखों में या फिर उस साइड के कानों में भी दर्द महसूस हो सकती है। माइग्रेन की वजह से कुछ लोगों में चक्कर आना, जी मिचलाना या उल्टी आने जैसी समस्या भी देखी गई है। वैसे माइग्रेन एक जानलेवा बीमारी नहीं है और एक सर्वे के अनुसार यह भी देखा गया है कि पुरुषों के मुकाबले माइग्रेन महिलाओं में 3 गुना ज्यादा होती है।
तो आइए अब हम इस video में माइग्रेन के कारण के बारे में जान लेते हैं। तो इसका सबसे मेन रीजन होता है जेनेटिक इशू, यानी कि अगर आपके दादा परदादा के घर या फिर नाना नानी के घर कोई लोग माइग्रेन की समस्या से ग्रसित हैं तो आपको इस समस्या के होने के चांसेस काफी बढ़ जाते हैं। इसके अलावा हार्मोनल इम्बैलेंस या फिर गट्स हेल्थ की वजह से भी माइग्रेन होती है। कुछ चीजें हैं जो माइग्रेन को ट्रिगर करती है और अगर आप इस ट्रिगर पॉइंट को कंट्रोल कर लें तो माइग्रेन को अवॉइड किया जा सकता है। जैसे आज के समय में पूरी दुनिया में ही माइग्रेन का एक बहुत ही बड़ा रीजन है मोबाइल्स का एक्सेसिव यूज करना, क्योंकि मोबाइल से निकलने वाले हार्मफुल रेडिएशंस और हीट की वजह से माइग्रेन की समस्या काफी तेजी से बढ़ती जा रही है। इसके अलावा कुछ लोगों को तेज टेस्ट की वजह से, तेज लाइट की वजह से या तेज स्मेल की वजह से भी माइग्रेन की समस्या ट्रिगर हो सकती है और ऐसे लोगों को ज्यादा तेज स्मेल वाली फ्रेगनेंस, बॉडी डियो जैसी प्रोडक्ट से बचना चाहिए। इसके अलावा आपका एनवायरमेंटल कंडीशन भी माइग्रेन के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकता है, क्योंकि माइग्रेन यूजुअली हाई टेम्परेचर और हाई ह्यूमिडिटी होने वाले मौसम में ट्रिगर होती है। इसलिए मोस्टली माइग्रेन के पेशेंट समर सीजन से लेकर रेनी सीजन तक डायग्नोस किए जाते हैं। तो अगर आप भी माइग्रेन की समस्या से ग्रसित हैं तो आइए अब हम इस video में एक ऐसी मेडिसिन के बारे में जान लेते हैं जो माइग्रेन की समस्या को पूरी तरीके से महज चार दिन में ही क्योर कर सकती है। वैसे मैं आपको ये भी क्लियर कर दूं कि महज चार से पांच दिनों में ही आपकी फिजिकल कंडीशन सही हो जाएगी, लेकिन इस समस्या से पूरी तरीके से छुटकारा पाने के लिए आपको मेडिसिन का सेवन लगभग दो महीना जरूर करना चाहिए। और ये मेडिसिन है माइग्रेन गो। आरोग्यम हर्बल्स के द्वारा निर्मित इस माइग्रेन गो मेडिसिन में पूरी दुनिया से ही सबसे बेस्ट हर्ब्स को मिलाकर बनाया गया है। अगर इसके इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो इसकी पहली इंग्रेडिएंट है सिमिसिफुगा, और सिमिसिफुगा उत्तरी अमेरिका में पाया जाने वाला एक फूलों की प्रजाति है। और सिमिसिफुगा का इस्तेमाल न्यूरोलॉजिकल कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए, ब्रेन सिग्नल्स को ट्रीट करने के लिए, एक्यूट हेडेक के लिए या कई दूसरे तरीके के ब्रेन या न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स को क्योर करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा माइग्रेन गो को बनाने के लिए जेलसेमियम जैसे हर्ब का इस्तेमाल भी किया गया है और ये पौधा भी एशियन तथा उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है। जेलसेमियम पौधे को अमेरिका में येलो जैस्मीन के नाम से जाना जाता है, जो माइग्रेन की समस्या को ट्रीट करने के लिए, फेशियल नर्व्स की समस्या, अस्थमा जैसी समस्या, सांसों से जुड़ी समस्या या फिर कानों के दर्द को ट्रीट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा माइग्रेन गो मेडिसिन में आइरिस वर्सिकलर, फेरम फॉस्फेरियम, अश्वगंधा और ब्राह्मणी जैसे हर्ब का इस्तेमाल किया गया है, जो आपके ब्रेन न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स को सही करने के लिए, नर्व्स को शांत रखने के लिए, मेमोरी को तेज करने के लिए, एक्यूट हेडेक यानी कि सिरदर्द को क्योर करने के लिए इन हर्ब्स का इस्तेमाल किया जाता है।
अगर इस माइग्रेन गो मेडिसिन की बात करें तो ये टैबलेट्स फॉर्म में आती है और इसके एक डब्बे में आपको टोटल 70 टैबलेट्स मिलती है। इसकी टैबलेट्स को आप पानी के साथ या फिर डायरेक्ट ही टॉफी की तरह स्वेलो करके भी सेवन कर सकते हैं। डोजेज की बात की जाए तो एडल्ट्स को दिन में दो बार एक एक टैबलेट यानी कि सुबह और शाम खाना खाने से पहले इसका सेवन करना चाहिए और ज़्यादातर लोगों में महज चार से पाँच दिनों में ही इसका सेवन करने से माइग्रेन की वजह से होने वाली इन तमाम तरह की समस्याओं से उनको महज चार से पाँच दिनों में ही छुटकारा मिलता है। लेकिन बेहतर रिजल्ट के लिए आपको इस मेडिसिन का सेवन लगभग दो महीने जरूर करना चाहिए। ये मेडिसिन आपको किसी भी अच्छे आयुर्वेदिक या फिर होम्योपैथिक स्टोर पे मिल जाएगा। लेकिन अगर मिलने में परेशानी हो तो इसके ऑनलाइन परचेज करने का लिंक मैं वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में पिन करके डाल दे रहा हूं। वहां से भी आप इस माइग्रेन गो मेडिसिन को चेक कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन ऑर्डर करके मंगवा सकते हैं। ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें और ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड और अधिक वीडियोस पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन पे भी प्रेस कर लें।